इससे पहले कि आज का सेशन शुरू हो, एक इंपॉर्टेंट सूचना आपके लिए। अब आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा प्रोफाइल है मनीष कुमार के नाम से, यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और अगर मेरे बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे वो चीज़ें लिखी हुई है कि मैंने क्या किया है और अभी मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने बीटेक कर रखा है सिविल से और अभी तक का पाँच साल का तजुर्बा है टीचिंग में और फिलहाल मैं अभी एनएफआर में भी वर्किंग हूँ, यानी कि इंडियन रेलवे में भी वर्किंग हूँ। काफ़ी लो कॉस्ट में यहाँ पे अच्छे से अच्छे एडुकेटर आपको गाइड करने के लिए है। और यहाँ पे अगर बात करें रेलवे या एसएससी या जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होता है या एंट्रेंस एग्जाम होता है, उस एग्जाम को क्रैक कराने के लिए इस तरह से यहाँ पे फ़ी स्ट्रक्चर रखा गया है कि कोई भी बंदा आसानी से अफोर्ड कर सकता है। आप देख पे देखेंगे कि बारह महीने का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज है वो पाँच हज़ार है, लेकिन अगर आप चौबीस महीने के लिए लेना चाहते हैं, यानी कि दो साल के लिए लेना चाहते हैं, तो वो आपको छः हज़ार पड़ जाएगा। अगर आप मेरा जो प्रोमो कोड है वो यूज करते हैं तब ये आपको और भी लो कॉस्ट में मिल जाएगा, यानी कि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप ये मेरा प्रोमो कोड यूज करते हैं। देखेंगे कि जो पाँच हज़ार का कोर्स था वो आपको साढ़े चार हज़ार में मिल जाएगा एक साल के लिए। और अगर यहाँ पे देखेंगे बारह मंथ के लिए तो ये आपको छः हज़ार का कोर्स चौवन सौ में मिल जाएगा अगर आप इस प्रोमो कोड को यूज करते हैं। इसका और भी बहुत सारा फीचर है कि यहाँ पे आपको जो भी कोर्स मिलेगा एक स्ट्रक्चर वे में मिलेगा, अच्छे तरीके से कंपाइल किया हुआ रहेगा, कभी भी कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पे जो टेस्ट सीरीज और क्विजेज होगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, डाउट सेशन वगैरह रेगुलर आपके लगते रहते हैं। आज अपन geography के ऐसे कुछ चुनिंदा प्रश्नों को करेंगे जो कि आपके स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में आए हैं, जो कि आपके पीसीएस या बीपीएससी के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है, या जो भी स्टेट हैं उनके अपने नाम से जाने जाते हैं, ठीक है, सिविल सर्विसेज के नाम से जाने जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन की बात करें तो मरुस्थलीय भागों में असामयिक वर्षा से बनी अल्पकालिक झीलों में सूख जाने पर सिल्ट एवं नमक के निक्षेपण से बनी समतल स्थलाकृति को क्या कहते हैं? कहने का मतलब इतना लंबा चौड़ा ये क्वेश्चन कहने का मतलब ये है कि अगर आ, कोई क्षेत्र है, वर्षा होता है तो इस क्षेत्र में पानी जम जाती है, लेकिन जैसे ही आ, ये क्षेत्र सूख जाता है तो एक समतल स्थलाकृति बनती है, जिसके कारण क्या होता है कि यहाँ पे जब सूख जाती है तो नमक वगैरह यहाँ पे जम जाते हैं, ठीक है। नमक तो वेपर के रूप में बाहर नहीं जा सकता ना, तो पानी निकल गया तो नमक इस पे फैला रह गया। तो इस स्थलाकृति को क्या कहते हैं वही पूछा जा रहा है। तो देखिए मरुस्थलीय भाग में ये बनता है, ये फीचर है मरुस्थलीय भाग में। मरुस्थलीय भाग में अगर सपोज कभी वर्षा हो गई तो कहीं पे वर्षा हुई तो पानी जम गया, अब पानी जम गया कुछ समय के बाद ये पानी उड़ गया और ये समतल मैदान सपोज हो है। अब आ, ये जो पानी उड़ा उसके बाद यहाँ पे नमक जम गया, तो इस मैदान को, इस समतल मैदान को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं पलाया, ठीक है। अगर इंग्लिश की बात करें तो P A P L A by A, ठीक है, P L A by A, playa. अब इसको इस तरह से याद करेंगे कि प्लाई जैसा है, प्लाई जो आप घर वगैरह में लगाते हैं तो वो समतल ही होता है, ठीक है। तो यानी कि ये समतल मैदान होगा, ठीक है, ये जो प्लाया होगा वो समतल मैदान होगा जिसपे कि नमक वगैरह जमा रहेगा, ठीक है। किस कारण नमक जमा रहेगा वो आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अगर हम एक पिक्चर के थ्रू आपको इसको समझाने की कोशिश करें कि पलाया कैसा दिखता है, तो यहाँ पर देखिएगा पलाया, एक मिनट, यहाँ पर पीछे हम जाके देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे आपका ये है पलाया, ठीक है, ये आपका पलाया क्षेत्र है। यहाँ पे देखिएगा नमक एकदम से वाइट वाइट सा दिख रहा होगा, ठीक है, ये पूरा यहाँ से वेपर बन के उड़ गया तो ये आपका पूरा नमक दिख रहा होगा, तो इसी को कहते हैं पलाया। उसमें एक ऑप्शन और दिया है, ठीक है, उसमें एक ऑप्शन और दिया है जो कि आपके देखिएगा यहाँ पे, एक मिनट, यहाँ पे है, एक मिनट, इसको मैं थोड़ा सा इसको इस तरह से कर दूँ, रोटेट हो रहा है नहीं, आ, एक मिनट, रोटेशन ऑफ मैंने कर रखा था, ठीक है। तो ये आपका ये पलाया था। अब देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन और था बालसन, ठीक है। बालसन भी आपको मैंने कई बार समझाए हैं। बालसन कैसा होता है कि ये वाला जो एरिया है वो थोड़ा सा बॉल जैसा, बॉल मतलब कटोरा जैसा, यानी कि गड्ढा है, और यहाँ से आ, कोई धारा बह के आई और इसमें अपना पानी डाल दी, ठीक है। ये भी आ, जो बनती है स्थलाकृति, ये भी आपके मरुस्थल में ही बनती है, लेकिन इसमें क्या होता है कि ये बॉल जैसा शेप होता है, यानी कि ये समतल नहीं होता। अगर समतल की बात करें तो पलाया होता है, पलाया का मतलब ही होता है फ्लैट या पैन, ठीक है, फ्लैट इसका मतलब ही होता है। लेकिन अगर बालसन की बात करें तो ये स्थलाकृति भी आपके रेगिस्तान में ही बनती है, यानी कि मरुस्थल में ही बनती है, लेकिन ये कटोरा जैसा होती है, यानी कि थोड़ा सा गड्ढा होती है और यहाँ से धारा मतलब कि चारों तरफ से आती है और इसमें पानी जम जाती है, और जैसे ही ये सूखती है तो यहाँ पे भी आपको नमक मिल जाएगी, तो इसको क्या कहेंगे, बालसन कहेंगे। पेडीमेंट क्या होती है, पेडीमेंट होती है एक प्रकार का स्थलाकृति जिसमें कि क्या होता है कि इस तरह से स्थलाकृति होती है, दोनों तरफ स्लोप होता है, ठीक है, और ये तकरीबन फाइव डिग्री का जो होता है वो स्लोप होता है, ठीक है। तो यानी कि पेडीमेंट भी ये स्थलाकृति एक प्रकार है जिसमें क्या होता है कि दोनों तरफ स्लोप होता है। बालसन मैंने समझा दिया कि बॉल जैसा शेप होता है, प्लाया मैंने समझा दिया कि ये प्लेन जैसा होता है, ठीक है। प्लाया और बालसन ये मरुस्थलीय भागों में ही स्थलाकृति बनती है, ठीक है। तो आशा करते हैं ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, अर्धचंद्राकार मरुस्थलीय आकृति किस नाम से जानी जाती है। देखिए ये जो अर्धचंद्राकार मरुस्थलीय, यहाँ पे भी देखिएगा मरुस्थल का ही ये भी स्थलाकृति है अर्धचंद्राकार। तो ये जो नाम है इसका, इसको कहते हैं बरखान, ठीक है। आपको मैं एक पिक्चर के थ्रू दिखाता हूँ कि ये बरखान कैसा होता है, क्योंकि अगर आपको मैं पिक्चर के थ्रू दिखाऊंगा तो मुझे लग रहा है कि आपको ज़्यादा देर तक समझ में रहेगी, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा, ये आपका पूरा मरुस्थल आपको दिख रहा होगा। अब देखिएगा मरुस्थल में थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ें उठ गई है, ये मरुस्थल यानी कि यहाँ पे क्या जम गई है, मरुस्थल का ये जो आपका सैंड है वो जम गई है। और ये देखिएगा अर्धचंद्राकार नुमा यहाँ पे स्थलाकृति बनती है, यानी कि यहाँ पे प्लेन है, यहाँ पे प्लेन है, ये थोड़ा सा ऊंचा हुआ और ये थोड़ा सा आपको एक कटा हुआ सा एक चंद्रमा जैसा दिख रहा है, तो इसी को कहते हैं बरखान। यहाँ पे देखिएगा खान थोड़ा सा बन गया ना, खान मतलब कि थोड़ा सा आप कह सकते हैं गड्ढा बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से हम याद कर सकते हैं कि बरखान में पूरा ये होता तो एक भाग होता, लेकिन इतना भाग खा गया है किसी ने, इस तरह से इसको हम कहेंगे क्या, बरखान। तो आशा करते हैं ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि बरखान किसको कहते हैं, कि बरखान जो मतलब मरुस्थलीय स्थलाकृति है वो मरुस्थल में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस मेघ को मोती का माता कहते हैं? देखिए बहुत तरह के मेघ होते हैं, जैसे आपके पच्छाब मेघ, ठीक है, कपासी मेघ, वर्षा स्तरीय मेघ या स्तरीय मेघ। तो इसमें आपके पश्चाभ मेघ को, पश्चाभ मेघ को मोती का माता कहा जाता है, ठीक है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो पश्चाभ मेघ है वो एकदम से मोती जैसा एकदम से उजला उजला दिखता है और हल्का रहता है, ठीक है। तो इस वजह से गोल गोल एकदम से मोती जैसा ये पश्चाभ मेघ रहता है, इसकी वजह से इसे हम मोती का माता कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रति चक्रवात में वायु की दिशा क्या होती है? देखिए वायु की दिशा प्रति चक्रवात में कैसी होती है? देखिए चक्रवात इस तरह से घूमती रहती है, ठीक है। अब ये जो घूमती है किधर कैसे घूमती है, अगर हम ग्लोब की बात करें, क्योंकि हर जगह इसका डायरेक्शन अलग होता है। अगर ये हमारा ग्लोब है तो पहले हम चक्रवात की बात करते हैं, उसके बाद हम प्रति चक्रवात की बात करेंगे, क्योंकि चक्रवात का डायरेक्शन के उल्टा ही प्रति चक्रवात होगा। तो अगर हम उत्तर ग्लोब में हैं, हमारा इंडिया उत्तरी ग्लोब में ही है, तो यहाँ पे चक्रवात इस डायरेक्शन में घूमती है, ठीक है, सॉरी इस डायरेक्शन में, यानी कि एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में चक्रवात घूमती है, ठीक है, एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में चक्रवात घूमती है। हमारा पृथ्वी भी तो एंटी क्लॉक ही इसी तरीके से घूम रही है, ठीक है, यानी कि पश्चिम से पूरब की ओर घूम रही है। हमारा जो पृथ्वी है वो पश्चिम से पूरब, और ये भी देखिएगा पश्चिम से पूरब, यानी कि एंटी क्लॉक में ही घूम रही है। तो यानी कि चक्रवात, अभी हम चक्रवात की बात कर रहे हैं, चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में एंटी क्लॉक और दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज, यानी कि इस तरीके से घड़ी की सुई की दिशा में घूमती है चक्रवात दक्षिणी ग्लोब में।
तो हम उत्तरी ग्लोब के बारे में याद रखेंगे तो ऑब्वियस है दक्षिणी ग्लोब के बारे में तो याद हो ही जाएगा। तो चक्रवात उत्तरी ग्लोब में एंटी क्लॉकवाइज यानी कि जो सुई की घड़ी है उसके अगेंस्ट घूमती है। याद करने का तरीका, हम लोग उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं तो अगर हम लोग को चक्कर आती है, चक्रवात को इस तरह से याद रखेंगे कि चक्कर आती है तो कहते हैं ना कि हमारा शरीर या हमारा सर उल्टा घूम रहा है। अगर उल्टा सीधा घूमेगा तब तो अच्छे से काम करेंगे ही, उल्टा घूम रहा है यानी कि उल्टी दिशा में चक्रवात बहती है उत्तर ग्लोब में, क्योंकि हम लोग उत्तर में रहते हैं, ठीक है। उत्तर ग्लोब में जब प्रति तो चक्रवात अगर उल्टा घूम रही है, उल्टा यानी कि वामावर्त आप कह सकते हैं या एंटी क्लॉक घूम रही है, तो यानी कि प्रति चक्रवात कैसे घूमेगी, इसका अगेंस्ट यानी कि क्लॉकवाइज घूमेगी। उसी तरीके से इधर अगर हम प्रति चक्रवात की बात करें तो इधर इसके उल्टा यानी कि सुई की दिशा के अगेंस्ट घूमेगी प्रति चक्रवात, ठीक है। देखिए चार चार प्रश्न बन सकते हैं कि दक्षिणी ग्लोब में कैसे चक्रवात की डायरेक्शन होती है, उत्तरी ग्लोब में चक्रवात की डायरेक्शन क्या हो सकती है, प्रति चक्रवात की डायरेक्शन उत्तरी ग्लोब में क्या हो सकती है, प्रति चक्रवात की जो डायरेक्शन है दक्षिणी ग्लोब में क्या हो सकती है। ये चार क्वेश्चन बन सकते हैं और चारों का आंसर मैंने समझा दिया। प्रति चक्रवात क्या होता है, चक्रवात के डायरेक्शन के उल्टा ही होता है, ठीक है। चक्रवात का डायरेक्शन कौन से ग्लोब में कैसा है वो भी मैंने बता दिया। तो आशा करते हैं ये पूरा टोटल कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। और याद करने का ट्रिक भी मैंने बताया कि हम लोग उत्तर ग्लोब में रहते हैं और उत्तर ग्लोब में अगर हमारा चक्कर आता है, शरीर का चक्कर आता है या दिमाग का चक्कर आता है, तो हम लोग क्या कहते हैं कि हमारा शरीर आज उल्टा घूम रहा है या उल्टा मतलब कि कुछ होने वाला है, ठीक है। इस तरह से हम लोग बोलते हैं। अगला क्वेश्चन की बात करें तो टी मापक एक प्रकार का यंत्र के थ्रू मापा जाता है टी मापक। तो टी मापक पर निम्न में से किसका मापन किया जाता है? जो टी मापक है उसमें किसका मापन किया जाता है? भूकंपीय तरंग, पवनों की गति या चक्रवातों की शक्ति या वर्षा की मात्रा। तो ये जो टी मापक है वो चक्रवातों की शक्ति का मापक है, ठीक है। टी इस तरह से हम याद करेंगे टी, ठीक है। अब चक्रवात आएगा तो ये टी मजे में घूमेगा, ये वाला डायरेक्शन इधर होगा और ये इसका डायरेक्शन इधर होगा, ये वाला जो फ्लैंज है इसका डायरेक्शन इधर होगा, इसका डायरेक्शन इधर होगा। तो इससे हम इसकी शक्ति माप सकते हैं कि कितना बार ये घूम रहा है। तो उसी से हम याद कर सकते हैं टी मापक किसको मापता है, चक्रवातों की शक्ति मापता है। कैसे हम याद करवाने के तरीके भी हम आपको बता दिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चक्रवात की उत्पत्ति किस प्रकार होती है? देखिए चक्रवात की उत्पत्ति कैसे होती है, अगर ऑप्शन की बात करें दो विभिन्न वायु राशियों के मिलने से या दो विभिन्न तापमान वाली वायु राशियों के मिलने से। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा अंतर है, देखिए कंफ्यूजन कितना एकदम से माइन्यूटली देके आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। या वायुमंडलीय दशाओं में असाधारण परिवर्तन से, वायुमंडलीय दशाओं में असाधारण परिवर्तन जैसे कुछ कभी आ गया बाढ़ आ गया या कभी आपके आ, मतलब तेज आंधी आ रहे हैं, तो ये सबसे चक्रवात आते हैं क्या, या सभी से आते हैं? तो नहीं, इसमें से एक क्या है, ये है दो विभिन्न तापमान वाले वायु राशियों के मिलने से। कहने का मतलब अगर एक का टेम्परेचर सपोज 10 डिग्री है और एक का 35 डिग्री है, तो ऑब्वियस है 10 डिग्री वाला और 35 डिग्री वाला जो वायु होगा वो आपस में घुल मिलेंगे तो काफ़ी एक टर्बुलेंस क्रिएट करेंगे। ऑब्वियस है टर्बुलेंस क्रिएट करेंगे क्योंकि 10 वाला जो पार्टिकल है इसको आ, मतलब कि कम करने की कोशिश करेगा, इसका टेम्परेचर कम करने की कोशिश करेगा, और ये 30 डिग्री वाला या 35 डिग्री वाला जो पार्टिकल है वो इसके जो टेम्परेचर है उसको बढ़ाने की कोशिश करेगा, यानी कि अब कोलाइडल होगा, तो जिसकी वजह से चक्रवात आ जाएगी। यानी कि तापमान का जो डिफरेंस है वो होना ही पड़ेगा अगर चक्रवात की स्थिति बनती है तो। तो यानी कि दो विभिन्न तापमान वाले वायु राशियों के मिलने से ही चक्रवात की स्थिति बनती है, ठीक है। अगर बात करें पछुआ हवाएं, वे हवाएं हैं जो बहती है, यानी कि पछुआ जो हवाएं हैं, यानी कि वेस्टर्न विंड की बात करें, वो कहाँ से कहाँ तक बहती है। अगर अक्षांश की बात करें, हमारा जो ग्लोब है उसमें हम इसको आप कह सकते हैं तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक 90 डिग्री होता है ना, यहाँ से यहाँ तक जीरो से नब्बे डिग्री तक, तो इसको 30-30 के श्रेणी में हम बांट देते हैं। पहला जीरो से 30 और दूसरा 30 से 60 और तीसरा क्या हो जाएगा 60 से 90। तो ये जीरो से तीस तक जो बहती है वो व्यापारिक पवनें बहती है इस डायरेक्शन में, ठीक है, ये इस डायरेक्शन में बहती है, इस डायरेक्शन में, ठीक है, यानी कि आपके पूरब से पश्चिम की ओर बहती है। लेकिन अगर हम तीस से साठ की ओर बढ़ें, तीस से साठ डिग्री अक्षांश की ओर बढ़ें, तो ये पश्चिम से पूरब की ओर पछुआ पवनें बहती है, ठीक है। पछुआ नाम ही है पश्चिम से। आप अक्सर गांव में सुने होंगे कि पछुआ पवनें चल रही है या पुरवैया पवनें चल रही है। पुरवैया मतलब पूरब से चल रही है, पछुआ मतलब पश्चिम से चल रही है। तो यानी कि पछुआ पवनें पश्चिम से चल रही है, कितने डिग्री में चल रही है, तीस से साठ। अगर हम बात करें इसके पिक्चर के थ्रू याद करने की, तो यहाँ पे आपको मैं पिक्चर दिखाता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिएगा ये ग्लोब है, यहाँ पे देखिएगा ये आपके यहाँ पे जीरो डिग्री है, ठीक है, अक्षांश। यहाँ पे व्यापारिक पवनें देखिएगा, यहाँ पे पूरब से पश्चिम की ओर जा रही है। और ये जो देखिए पशुआ पवनें हैं, दक्षिणी ग्लोब में भी तीस से साठ और उत्तरी ग्लोब में भी तीस से साठ के बीच बहती है आपके पशुआ पवनें। पशुआ नाम से है तो पश्चिम से पूरब की ओर बह रही है, इस तरह से बहेगी, ठीक है। तो आ, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। तो आशा करते हैं जो भी क्वेश्चन मैंने आज कराए वो आपको याद हो गए होंगे। तो इसी तरह से बने रहिएगा चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।